जय सिया राम भक्तजनों। प्यारे भक्तों, ये कमेंट आया है कि आत्मा परमात्मा का चौबीस घंटे सुमिरन कैसे करें। बहुत अच्छा प्रश्न है और ऐसे प्रश्न सुन करके हमारा मन बड़ा खुश होता है। तो कृपया आप बड़े ध्यान से सुनें और अपने जीवन में उतारने का भी प्रयास किया करें। प्यारे भक्तों, आत्मा और परमात्मा का जो सुमिरन है वो करना नहीं है, वो अपने आप हो रहा है। वो प्राकृतिक प्रक्रिया है, लेकिन हमारे समझने में थोड़ा फ़र्क है कि हम चौबीस घंटे आत्मा परमात्मा का सुमिरन कैसे करें। हमें करना नहीं है, वो तो सुमिरन तो हो रहा है, वो अपने आप में स्वयं में स्वयं है। इसलिए हमें केवल और केवल अपने मन को और आत्मा और परमात्मा के साथ जोड़ना है। आप इसको बड़ी बारीकी से, बड़े ध्यान से, एकाग्र मन के से समझें कि श्वास आ रही है और श्वास जा रही है। तो श्वास का आना और जाना जो है वो हमारा सुमिरन हो रहा है। और श्वास आने के में और जाने में दोनों के बीच में जो एक बिंदु है वह परमात्मा है। उस परमात्मा को ही जानना है केवल इस सुमिरन के जो द्वारा, और हमें कुछ करना नहीं है। और उसको जनाएगा आपका मन, आपका मन उसको जनाएगा। तो आपको माताजी हर वीडियो में बताती हैं, कोई वीडियो ऐसा खाली जाता होगा कि जिसमें वो नहीं बताती हैं कि आप जो है ना भजन ध्यान सुमिरन करें, पहले मौखिक वाणी के द्वारा, फिर उपांशु, फिर मन के द्वारा, फिर प्राण जप। प्राण जप यानी कि श्वासों का जप, जो कि सर्वोत्तम जप कहलाता है, जिसके लिए संत भी लिखते हैं, श्वासों की कर सुमरनी, अजपा को कर जाप, और ब्रह्म तत्व को सार है सोहंग आप ही आप। तो उसको संतों ने सोहंग का नाम दिया है। सोहंग का मतलब है सो अहम, यानी कि जो तू है वो मैं हूँ। आत्मा परमात्मा, यानी कि श्वास ऊपर आया तो परमात्मा, श्वास बाहर निकल गया आत्मा। तो ये स्वयं में स्वयं हो रहा है, ये करना नहीं है। आपने केवल अपने मन को जोड़ना है, और केवल आप जोड़ेंगे तो आपका सुमरण दृढ़ हो जाएगा। और जब दृढ़ हो जाएगा तो उसमें उसके साथ मन लय हो जाएगा। और जब मन लय हो जाएगा तो जो नाम है, जो वाणी पर नहीं आता है, वो प्रकट हो जाएगा। यानी कि वो जो परमात्मा है, जो परम है, जो सारी सृष्टियों का, सारे विश्व का जो मालिक है, जो अनंत है, अखंड है, वो आपको अनुभव में आने लगेगा, क्योंकि वो वाणी से बताया नहीं जाता है, बस वही केवल अनुभव में आता है। वैसे तो अनुभव में आने वाली बहुत सारी चीज़ें हैं, ये श्वास भी अनुभव में आती है, इसको देखा नहीं जा सकता। हवा चलती है उसको भी देखा नहीं जा सकता, अनुभव में आती है। बहुत सारी चीज़ें इस तरह की हैं। तो प्यारे भक्तों, आप निश्चय कर कर के आप श्वासों पर अपने मन को टिकाएं, और जब वो टिक जाएगा तो उसके साथ लय हो जाएगा और परमात्मा प्रकट होगा, तो आपको जो चाहिए वो मिलेगा। और चौबीस घंटे कैसे होगा, इसके लिए नानक जी कहते हैं, उठत बैठत सोवत जागत नाम, नानक सद भय तिनके सब काम। तो जब आप उठेंगे तो श्वास का ध्यान करें, जब आप बैठें तो श्वास का ध्यान करें, जब आप सोएं तो ध्यान करें, और जब आप जागें तब ध्यान करें। केवल चार समय का आपने अभ्यास करना है, और ये अभ्यास आपने कर लिया तो चौबीस घंटे अपने आप, वैसे तो वो हो रहा है, लेकिन आपने मन से उसको श्वास को देखना है, उठते समय, बैठते समय, सोते समय, जागते समय। तो प्यारे भक्तों, अब आप समझ गए होंगे, आप इतने समझदार हैं, थोड़े को ज़्यादा समझना चाहिए, और जो समझदार होते हैं वो इशारे से ही समझ लेते हैं। तो अब हम अपनी वाणी को विश्राम देते हैं। जय सिया राम भक्तजनों।